हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Caripill tablet के बारे में। आपने इस टेबलेट के बारे में भविष्य में कभी ना कभी सुना होगा, हो सकता है शायद आपने इसका यूज भी किया हो। मोस्टली इसको प्रैक्टिशियन तथा डॉक्टर यूज़ करते हैं। जब किसी व्यक्ति को डेंगू होता है तो उनकी प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, तो उन प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए इस टेबलेट का हम मोस्टली यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस टेबलेट के यूज़ क्या हैं, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इसको लेने का सही तरीका है वो क्या है, इसको कौन पेशेंट ले सकता है और कौन नहीं ले सकता है, ये कितनी MRP की आती है और इसमें क्या इंग्रेडिएंट होता है। तो आज की इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। तो फ्रेंड्स, जानने से पहले आपको बता दूं, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि मेरी कोई नई वीडियो आती है तो वो आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, हम जानने वाले हैं Caripill tablet के बारे में। तो यह आपकी एक नेचुरल सोर्स से बनी हुई टेबलेट है। ये पपीते की पत्तियों का एक एक्सट्रैक्ट होता है। इसी कारण इसमें क्या होता है, टेबलेट पर आपको Carica papaya leaf extract लिखा हुआ दिखाई मिलेगा। फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं फाइनली इसके मोड ऑफ एक्शन की, यानी कि ये काम किस तरह से करती है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं, इस टेबलेट में उपस्थित पपाया लीफ के जो एक्टिव कंपोनेंट्स हैं ये आपके ब्लड में एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टीज़ को बढ़ाते हैं तथा लिपिड पर ऑक्साइड को भी कम कर देते हैं और एंटी इंफ्लामेटरी तथा एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट को भी बढ़ाने का काम करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गया इसका काम करने का तरीका। अब हम बात कर लेते हैं इसकी स्ट्रेंथ की, ये किस स्ट्रेंथ में आपको मार्केट में अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं, ये आपकी 1100 मिलीग्राम की टेबलेट पर टेबलेट पे आती है। ये आपकी पपाया के लीफ एक्सट्रैक्ट की एक स्ट्रेंथ में बनाई जाती है। फ्रेंड्स, ये आपकी एक स्ट्रिप जो है वो आपकी 15 टेबलेट की आती है। अगर बात करें इसकी MRP की तो ये आपको 620 रुपये के समथिंग मिल जाती है। अगर हम बात करें इसमें एक टेबलेट की तो आपको समथिंग ये 40 से 42 रुपये के समथिंग अप्रोक्स मिल जाती है हर किसी मेडिकल स्टोर पर। तो फ्रेंड्स, अब हम फाइनली बात कर लेते हैं इसके यूज़ की, इसका यूज किस तरह से हमें करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं, सबसे पहले मैं वीडियो में स्टार्टिंग में आपको बता चुका हूं, इस टेबलेट का यूज जो होता है वो प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए किया जाता है। होता क्या है, जब किसी व्यक्ति को डेंगू होता है तो इसमें प्लेटलेट्स कम होने लगती हैं, तो उन टैब उन प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए हम इस टेबलेट का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट यूज जो होता है वो आपका चिकनगुनिया होता है, चिकनगुनिया फीवर। इसमें भी क्या होता है, पेशेंट की प्लेटलेट्स जो हैं वो कम होने लगती है, तब भी डॉक्टर इसका यूज़ करते हैं।
वायरल फीवर, यदि किसी व्यक्ति को वायरल फीवर हो रखा है तब भी पेशेंट की जो प्लेटलेट्स होती हैं वो कम होने लगती हैं, तब भी मोस्टली डॉक्टर जो होते हैं वो इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। डायबिटीज़ पेशेंट है कोई, डायबिटीज़ पेशेंट में क्या है, सपोर्टिंग मेडिसिन के साथ में इस टैबलेट को चलाते हैं। इससे क्या है, जो डायबिटीज़ पेशेंट होता है उसको काफ़ी रिलीफ मिलता है इस टैबलेट को लेने से। ये आपकी पाचन क्रिया को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छी टैबलेट होती है। ये आपकी एसिडिटी जो होती है उसको भी दूर करने का काम करती है। ये आपकी कार्बोहाइड्रेट तथा फैट को डाइजेस्ट करने के लिए भी यूज़ में ली जाती है। ये आपकी बॉडी में फ्री रेडिकल्स को भी कम करने के लिए तथा सेल्स के डैमेज होने के बचाने के लिए भी इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गए इसके यूजेस। अब हम बात कर लेते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन, या इसका मतलब होता है कि इस टैबलेट को किस व्यक्ति को और किस पेशेंट को नहीं लेना चाहिए। तो आपको बता दूं, ये आपकी Bleeding disorder, यदि किसी को Bleeding disorder हो रहे तब भी इस पेशेंट को ये टैबलेट नहीं लेनी है। ये आपकी Prostate enlargement जो है वो बढ़े हुए हैं तब इस पेशेंट को नहीं लेनी है। ब्लड थिनर, यानी कि यदि कोई व्यक्ति है वो खून पतला करने की मेडिसिन ले रहा है तब भी उस पेशेंट को नहीं लेनी है। यदि कोई Pregnant लेडी है तब भी उस Pregnant लेडी को ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है। Hypersensitivity, यदि किसी को Hypersensitivity की शिकायत है तब भी उस पेशेंट को ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है। और फ्रेंड्स, यदि किसी व्यक्ति की अमीनो, अमी, Amiodrone वन tablet नाम से कोई टैबलेट चल रही है तब भी इस, उस व्यक्ति को ये टैबलेट नहीं ले, लेनी है। अब हम फाइनली बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। तो आपको बता दूं, ये पपीता के लीफ से निकाल के बनाई जाती है, एक्सट्रैक्ट करके बनाई जाती है, तो इसके कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिले हैं। ये आपकी नेचुरल सोर्स की होती है, इसको हम नेचुरली कह सकते हैं, इसलिए इसके कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलती हैं। फिर भी कभी-कभी होता है कि पेशेंट को वोमिटिंग यानी कि उल्टी की शिकायत देखने को मिलती है, नोजिया यानी कि उल्टी सी होना, ये सब सिम्टम देखने को मिलते हैं। एब्डोमेन पेन यानी कि पेट में दर्द हो सकता है, गैस भी हो सकती है और हार्टबर्न भी हो सकता है। ये कुछ कॉमनली साइड इफेक्ट हैं। अगर आपको ज़्यादा साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तो इस टैबलेट को तुरंत बंद कर दें, अपने डॉक्टर से जाके मिलें। फ्रेंड्स, अब हम फाइनली बात कर लेते हैं डोसेस की। तो आपको बता दूं, ये आपके खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद में दिन में तीन बार यानी कि टी डी एस दिन में तीन बार ली जाती है ये टैबलेट। और फ्रेंड्स, ये आपको बारह साल से ऊपर के बच्चे को ही ये टैबलेट आपको देनी है। बारह साल का कोई बच्चा नीचे है तो उसको ये टैबलेट आपको नहीं देनी है, बिल्कुल भी नहीं देनी है। अपने डॉक्टर से पहले कंसल्ट करें तब जाके इस टैबलेट को दें। और फ्रेंड्स, आपको बता दूं, ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से दी जाने वाली एक टैबलेट होती है। जब भी आप इस टैबलेट को लो तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से पहले कंसल्ट करें तब इस टैबलेट को जाके लें। फ्रेंड्स, धन्यवाद, मिलते हैं आपको।